हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Instagram Me Facebook से डिस्कनेक्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। हाँ फ्रेंड्स, आपको Instagram Me Facebook को डिस्कनेक्ट करना है तो इसका ऑप्शन आपको इंस्टाग्राम में नहीं मिल रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करेंगे उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो आपको वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना है। और आपने अभी तक मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल के बटन पर क्लिक कर दीजिए। आइए फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आपको इंस्टाग्राम और फेसबुक को डिस्कनेक्ट करना है तो सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको मैं ये स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूँ, इसके लिए आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इंस्टाग्राम को फेसबुक को डिस्कनेक्ट के लिए ये वाले पेज पर आ जाना है। यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर ये जो थ्री लाइन दिख रही है राइट साइड कॉर्नर में, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से फिर सीधा आपको ये सेटिंग वाला ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, ये अकाउंट वाला, ये जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिल जाएगा, शेयरिंग टू अदर ऐप्स वाला, तो ये वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा यहाँ पर इंस्टाग्राम जिस भी फेसबुक अकाउंट के साथ लिंक है, कनेक्टेड है, वो यहाँ पर उसका नेम आ जाएगा, यूज़र नेम आ जाएगा। तो अब आपको ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है, आपको मैं बता दूँ, ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर अकाउंट सेंटर ओपन हो जाएगा, आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। अब आपको यहाँ पर इसको डिस्कनेक्ट करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपका ये आप चाहो तो यहाँ पर अपना अकाउंट चेंज कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपका मैं बता दूँ, यहाँ पर आपको आपका जो इंस्टाग्राम अकाउंट है ये वाले फेसबुक अकाउंट के साथ लिंक है। अगर आपको यहाँ पर दूसरा कोई फेसबुक का पेज या अकाउंट लिंक करना है तो यहाँ से आप डायरेक्ट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपको इसको रिमूव करना है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अकाउंट्स में जाना है। अकाउंट्स में जाने के बाद फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर ये जो फेसबुक का अकाउंट है वहाँ पर आपको एक रिमूव का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको रिमूव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर डिस्कनेक्ट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको यहाँ पर ऐसे एक रिमूव का ऑप्शन मिल जाएगा, तो रिमूव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोबारा यहाँ पर रिमूव अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। रिमूव फहद पटेल आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, तो आपका इंस्टाग्राम और Facebook का अकाउंट डिस्कनेक्ट हो जाएगा। If you change your mind you can re add this account at any time, यानी कि अगर आपका माइंड चेंज होता है कभी भी तो आप इसको चेंज कर सकते हो, री ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा इंस्टाग्राम और Facebook Disconnect हो चुका है। अब हम हमको यहाँ पर आप लोग को मैं बता देता हूँ, सेटिंग में जाकर, अकाउंट में जाकर, शेयरिंग टू अदर ऐप्स में आप लोग देख सकते हो मेरा Facebook का अकाउंट यहाँ से डिस्कनेक्ट हो चुका है, रिमूव हो चुका है। अब फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि अगर आपकी ये प्रोसेस से आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है, यानी कि डिस्कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना होगा। तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये है कि आपका इंस्टाग्राम का लेटेस्ट वर्जन आपके फ़ोन में डाउनलोड नहीं है। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम को सर्च कर देना है। अब आपको यहाँ पर सर्च करने के बाद ओपन का ऑप्शन आ रहा है, उसकी जगह पर आपको अपडेट का ऑप्शन आता होगा। तो आपको सबसे पहले इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है और फिर मैंने जिस भी तरह इस मैंने जैसे वीडियो में बताया उस स्टेप को आपको फॉलो करना है, तो आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी और आपका इंस्टाग्राम और Facebook Disconnect भी हो जाएगा। तो आपको ये स्टेप फॉलो कर लेना है। अगर दोस्तों आपको अपडेट करने के बाद भी इंस्टाग्राम में ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर जाना है। उसके बाद आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक हेल्प का ऑप्शन मिल जाता है। हेल्प वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम में जाना है और यहाँ से आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर ब्रीफली एक्सप्लेन करना होगा कि आपको एक्चुअल में क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यानी कि आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और यहाँ पर इंस्टाग्राम को लिख दीजिए कि आपके जो भी प्रॉब्लम है आपको इंस्टाग्राम और Facebook Disconnect Ka Option Nahin A Raha Hai, वह प्रॉब्लम आप यहाँ पर लिख दीजिए और सेंड कर दीजिए। Within twenty four hours to forty eight hours आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपको ये प्रॉब्लम दोबारा नहीं आएगी। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही है वो इंस्टाग्राम को रिपोर्ट ऑफ प्रॉब्लम में सेंड कर देना है, तो आपकी हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कर दीजिए। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।